मेंगो का रहा है वा जी वा मेंगो पार्टी हो रही है दूकी भई गोड मॉर्निंग गाइज अब मैं हूँ आप जरहीम और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल अमीद करता हूँ आप सब खेरिये से होंगे और मैं भी आपकी दौाओं से बिल्कुल ठीक हूँ सुबा के आठ बच चुके हैं और आज की करते हैं मदेदार वीडियो शुरू सब लोग उठ गए हुए हैं सब से इंड में मैं जा गहा हूँ और सब लोग अपने अपने कामों में लगे हुए हैं बच्चे खेल कूद में और शुराप्तों में लगे हुए हैं किरन नाष् करती बच्चे कहां पर बैठे हैं शराते कर रहे हैं चुटियां हो गई है इनको सारा दिन लड़ाई जगडा चलता रहता है और हदी के लिए मुसीवत बनी हुई है नीचे नहीं आ सकता है चला जाता है लेकिन आते हुए बड़ा मसला बनता है तो अभी भी मुसीवत में भी में फसा हुआ है कि नीचे मैं कैसे आऊ और इसने अपनी हालत कैसी बनाई हुई है आराम से बेटा आराम से ध्यान से मैंने कहा है कि आप लोग अकेले ना जाय करो उपर मैंने कहा है और अपने कपड़े देखो अपनी हालत तो देखो क्या बना हुई है ची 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 मैंगो खाया है आम खाया है सुबा सुबा है मुऊ पर भी लगाया हुई यह देखें और रोटियां बन रही है और दाल का सालंग भी त्यार हो गया है आप लोगों के एक चला जाए उससे के पैसे ले जाए उसकी भी चीज ले आए बहुत गंदी बनी होई इसको बहर नहीं लेगए जाना अभी जब तक यह कपड़े ना बदले तब आपनें तब तक आपनें इसको नहीं लेके जाना मैं आपकी चीजी लाता हूं मुझे दे दो आप गंदे बच्चे बने हुए हो दे दो ना आप न जाओ तो हदू राजी हो गया है भाया को पैसे दे दी है कि आप चीज ले आप अच्छा बच्चा है यह कहना मानता है कि हुआ बहुत गंदा खड़ाया जिनाब भी नी दोया और मुझे ओपर ना मैंगो लगे हुए है इसे बाबा दूदू नाच्टा तो कर लो पहले हदूने सुबह उठते ही दो काम करने होते हैं दूदू मांगता है और उसके साथ गुड़िया अभी मूड इसका ओफ है क्योंके इसको बाहर नहीं जाने दिया हमने चलो दूदू ले लो अपना अप भेना ने दूदू परवाइड कर दी है मैं गया तूम लेट के भी लो अच्छा बच्छा है कहना मानता है अच्छा बच्छे बहुत तंग करते हैं यह हदू के लिए अब लॉली पॉप लेकर आ गया है उपर से इसके ना दांत में कीड़ा लगा हुआ है दिखाओ यह देखें इसके दांत में कीड़ा लगा हुआ है अगर आपको नजर आ रहा निए प्षंकना थोड़ी है तुन्हें अब इसको ठैकना का बैब आपने गंदे बचे हो फैंकते तो नहीं हो दानिया के काम चेक करो बैना के लिए रॉली बाप लेकर आ गया और अपने लिए इसमय ले ऑगा जो निम्कों रॉड गंदी सी निम्कों को लेकर आ गया और यह देखो निशू को देखो यह क्या लेके आगया है एक खुटी लसी और यह चीजें जो हैं बच्चों के स्टामेक का बेडा अगर कर देती हैं मैं इस अपिता हैं बहुत डसलाइक करता हैं डसकरेज भी करता हैं लेकन आप क्या करें गें बच्चे जब अपनी मर्जी से कुछ लेके आजाएं ये देखें इन्होंने खाना काम और मौज मस्ती जादा करनी होती है ये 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 चीज़ है ये बहुत गंदी तो दोस्तों आप से भी रिक्वेस्ट है कि बच्चों को पैसे हर्गिज ना दे मैंने तो गलती कर दी सो कर द हैं वरना जब ये खुद दुकान पर जाते है ना अपनी मर्जी की गंदी चीज़ें लेके आते हैं और इनके पेट खराब होते हैं बिमारियां होती है और बड़े मसले मसाइल पैदा होते हैं तो लहाज़ा बच्चों को गंदी चीज़ें ना खाने दिया करें बई मैं भ लेके दूँगा फ्रूट लाके दूँगा और इस तरह की चीज़ें दूँगा अभी देखके मुझे हास रहे हैं के देखें बाबाजी वाट लगा रहे हैं हमारी तो गाइस अमीद करता हूं दोस्तों कि आप इस चीज़ का बहुत ज़्यादा ख्याल करेंगे दाल रोट बच्चों ने रोटी खानी नहीं होती ऑए रोटी का तो बच्चे नाम नहीं लेते था हैं गंदी चीज़े हुँ बस्तों बस्तों उई खाते रहें तो इससे पहले नाच्ता ठंडा हो जाए जल्दी बच्वारा कहां थल्यादी अगलाओ एषिज़ें और ओधों कि इस सम तो बहुत बुरा लगा है कि मेरी फिकायत हो रही है मेरी वाट लग रही है आज मेरी यूट्यू पैमली के सामने जल्दी से पर ये बच्चा हुआ है त्यार और आ गया है आप लोग के सामने लाश हो गया है अच्छा ड्रेस पहन के और चलो बाई-बाई कर दो आप तो गाइज चाय के बगार तो नाश्ता दूरा ही रह जाता है दोस्तो चाय आ गई है और टाइम हो गया है साड़े आठ का तो जल्दी से चाय पीते हैं और फिर निकलते हैं अपने काम को अदर वाइस हो जाएंगे लेट तो लेट होना जो है वो अच्छी बात नहीं है तो है तो कलरफुल पला लेकिन सीछत के लिए बहुत कबढ़ा है यह डेखों किस तरह से और आवाज दी आए इसकी टककी आवाज आई अजब इसको काट के खाया इसकी दांट से और यही दांट में फसता है और दांट को कीड़ा लग रह रहे है ची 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 मुझे पसंद नहीं है ये खाना आप भी ना खाया करो देख रहे हैं आपको सब लोग देख रहे हैं मज़े से का रही है धीट बारी के पूरी बात है आप खौएंदा नहीं खाऊंगी खाएगा खाएगा मुझ से निकाल के बताओ कहो एंदा नहीं खाऊंगा मुझ से कहो एंदा नहीं खाऊंगी बताओगी मुझ से बता ना अब बता एंदा नहीं खाऊंगी बताओ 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 बोल नहीं सकती कहोंगी है बोलो फिर कहो एंदा नहीं खाऊंगी अच्छे चलो मुझ से गुड आफटर नून अपने काम से और देखते हैं किचन में क्या बन रहा है भूग बहुत लगी अभी तक खाना त्यार नहीं हुआ लहाजा देखते हैं किचन के अंदर क्या चीज त्यार हो रही है खुश्बू तो बहुत अच्छी आ रही है लेकिन यह पता नहीं किचन के अंदर के क्या बन रहा है अटा गूंद लिया गया है आटा त्यार हो पड़ा है बिलकुल और सालन में बन रहा है आलू और चिकन आलू है और साथ में फैनली आइधिंक खाना त्यार हो गया है तो अ सालनी से खा लेते हैं खाना और हदू भी खाना खाने के त्यारी कर रहा है दोलो फिर आप गिरना नहीं गिरना नहीं गिरना नहीं मूं दो लिया है आगे करो हाथ अच्छे बचे खाना काने दे पहले हाथ दोते हैं बाबा शाबाश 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 कपड़े प्राइन गी ले विश्रा ने खुरू शूलो बाद ख़ाना त्यार चलें जी बिस्मिला बढ़ते हैं दोपहर का खाते हैं उसके बाद फिर बागी काम करेंगे क्योंके खाने को इंतजार नहीं करवाते हैं बिस्मिल्लाहिर रह्मानिर रहीम तो आज गर्मी अच्छी खासी है खाना मैंने खा लिया है और चाय जो है वो त्यार है कि झाले है तो फाइनली इस चाय भी बी लिये है कहना खाली है अपने खाली है अब यह हम लोग हो रहे हो रहा है अपने रिश्पदारों के घर तो दोस्तो चेंज मैंने कर लिया है तो अभी फिर होते हैं रवाना और हदू ने भी कपड़े पहन लिए हदू ने रेड ड्रेस पहना है और जोगर पहने हुए है इसने इसकी मैं लोक दिखाता हूँ आपको उठाऊ आपको फिर दिखाऊ चले आज़ो आ यह देखें जी य जाड़ा हादू और यह तो रहता है बेचें घूमने फिरने के लिए इसको पढ़ गई है घूमने फिरने की आदाथ और यह कहता है भी जल्दी जल्दी चले यह भी दिखाऊ हूँ च्या यह वाले जोगर पहने है भी जी आदू का पूरा पूरा गैट अब है भाग के पपी कार पिर मुझे एक टैंक्यू मैं भी कर लो एक डबल कर दी और यह आप से ठीक है आप भी जाव बोलो अपिर मग्जे है कि आप बोलो ऑन्हें जावाले जैक्यू एसे होता है थैंक्यू मुल ए दुबाने कर दो माहिख अपने यूवर्स को सिलाम कर दो और जिन दोस्तों ने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया वो जल्दी से कर लें सब्सक्राइब ताकि इस तरह की मद्यदार वीडियो दाप तक तो दोस्तों अला हम खैर खैरिया से पहुंच गये हैं यहां पर हमारे रेलिटिव से हैं तो हम वहां पर पहुंच गये हैं और यहां का महोल मैं थोड़ा सा आपको दिखा देता हूँ कोशिश करता हूँ दिखाने की अगर सही तरीका है सही तरीके से दिखा पाया तो मैं कोशिश करता हूँ आपको दिखाने की कि यहां पर किस तरह से लश ग्रीन इंवायरमेंट है हर तरफ द्रख्त है और शहर से तो बहुत ही मुख्लिफ है और यहां पर तो पहुंचके दिल बाग बाग सा हो जाता है सब्सक्राइब के साथ यह बैठा है तीसरा कपूतर के साथ यह बैठा है तीसरा कपूतर अगर में रहने वाले कपूतर हैं लेकिन यह इदर उधर भी दाना शाना हासल करते रहते हैं दाना वगरा जो है वो चुकते रहते घर के इलावा भी तो यह चारपाई पड़ी हुई है चाहूं के अंदर इसके उपर मैं फिलहाल बैठ रहा हूं तो मैं यहां पर बैठ गया ह तो बहतर समझा है कि मैं आज इस वीडियो को अभी कंप्लीट कर देता हूं तो आज की वीडियो में जो एक पेगाम मैं देना चाहूंगा वो यह है जैसे मैंने पहले इस वीडियो के अंदर बच्चों की सेफटी के हवाले से बात की थी अब के बच्चे जो है वो टिकी ट मैं पहुंचाना चाहूंगा जो मैंनुफैक्चरर हैं इस फूड के बनाने वाले हैं उनकी तरफ के वो हाईजीन को बहुत ज्यादा मदे नजर रखते हुए प्रोड़क्ट्स बनाएं जो सिहत के लिए अच्छी हों और उनके अंदर कोई ऐसे केमिकल्स ना मिलावट करें जो सिहत के लिए खतरनाक हूं क्योंकि बच्चे तो बच्चे हैं बच्चों पे ज्यादा हम चेक बैलेंस नहीं रख सकते हैं अपने घर में रखेंगे जब वो स्कूल जाएंगे अपनी पौकेट मनी लेके जाएंगे तो स्कूल में जब उनका जो दिल करेगा वोई चीज खाएंगे तो इसलिए मैनुफैक्चरर्स जो हैं ऐसी चीजें बनाने वाले जो लोग हैं उनसे मेरी दिल से रिक्वेस्ट है कि खुदारा बच्चों की सिहत पे साओधा मत कीजिएगा बहुत शुक्रिया तो इसके साथ ही आज की वीडियो का करते हैं अखताम हसते रहें म शुक्राते रहें खोश रहें खुशियां बाटें और बांजा आ रहा है उसके आने से पहले ही जो है वीडियो का एक्ताम करते हैं मुझे रखिया का द्वाव में याद बाए बाए अला आफेस आप तेरी वीडियो आवाँ जै रेच्वाल चीजिए असलाम आलाइक्वाल क्या ले ठीक है अब बई गले मिलना होगते थिया ए छोटा बंजाए जी मेरा चैलेंजी अलाफेस बाए बाए